दुनिया की सबसे बड़ी जंग शुरू होने वाली है ऐसे में कुछ ताकतवर लोगों का और बहुत से कमजोर लोगों का मरना तय है तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं उन करेक्टर्स के बारे में जो कि Avengers Infinity War या Avengers के 4 पार्ट में मर सकते है इस वीडियो में हम देखेंगे के वो कौन से करेक्टर्स है जो कि MCU को अलविदा कहने वाले है लेकिन एक बार मैं आपको फिर याद दिला दू कि ये सब अभी सिर्फ फैन थे रही है तो आईए रेखते है जब से Avengers Infinity War का नाम अनौन्स हो रहा है तब से बस यही बात चालू है कि कौन इस मुवी में मरने वाला है शायद आप भी हैरान होंगे कि क्यों इतने important characters के मरने की बात चालू है इसका reason यह है कि Marl Comics में इतने साइं characters है जिनके बारे में अभी बहुत से लोग जानते नहीं इसलिए Marl Studios अपने पुराने characters को हटा कर इन नए characters को मुवी में उतारना चाता है उपर से हमारे heroes खुदी अपने रोल को जादा लंबा नहीं घीचना चाते तो चलिए देखते हैं कि वो कौन से characters है जो कि Infinity War या Avengers 4 में मर सकते है सबसे पहला character है Loki Loki क्यों मर सकता है इसके बहुत से reasons है सबसे पहला reason यह है कि Loki ने Thanos से पंगा लिया है 2012 की The Avengers में Loki ने Thanos से सौधा किया था कि वो उसे Tesserae Cube लाके देगा और बले में उसकी चित्तोरी आर्मी लेकर धर्ती पर राज करेगा उस वक्त Thanos के servant ने Loki से कहा था कि अगर वो नाकाम हुआ तो वो उसे जिन्दा नहीं छोड़ेंगे एक तो Loki उने Tesserae Cube नहीं दे पाया उपर से उसने Thanos का दिया हुआ सेप्टर जिसमें Mind Stone था वो भी गावा दिया Marvel Studios के President Kevin Feige ने कहा है कि Infinity War movie के शुरुवाती 5 मिनिट में ही आपको परचल जाएगा कि Thanos सबसे खतरनाक विलिन क्यू है इस बात का इशारा किसे ना किसी की मौत के तरफ है हमें पता है कि Infinity War movie वहीं से शुरू होगी जहां Thor Ragnarok खतम हुई थी और ट्रेलर में भी हम Thanos और उसकी आर्मी को Thor और Loki के साथ देख चुके है Thor Ragnarok में हमने देखा कि Loki अब थोड़ा सुदर चुका है तो हो सकता है कि Loki इस बार एक बड़ा सक्रिफाइस करे और Thor को बचाने के चक्कर में खुद Thanos के हाथों मारा जाए मतलब हमेशा मरने का नाटक करने वाला Loki इस बार सचमुच मर सकता है ट्रेलर में भी Loki ज़ादा सीन्स में नहीं दिखा Loki का रोल प्ले करने वाले एक्टर Tom Hiddleston का Marowal Studios के साथ पाच मूवी का कॉंट्रेक्ट है इसलिए ये मूवी Loki की आखरी मूवी हो सकती है अगला करेक्टर है विजन Thanos को सभी Infinity Stones चाहिए जिसमें से एक स्टोन यानि Mind Stone विजन के सर में लगा हुआ है और सभी को ये डर है कि Mind Stone के बिना विजन जिन्दा नहीं रह सकता इसके पहले एक वीडियो में वो बिना पाउर्स के भी जिन्दा रह सकता है लेकिन ये सब बाते अभी सिर्फ थेरी है और विजन के मलने की possibility तो अभी भी है अगर ये मान भी ले कि विजन बिना Mind Stone की जिन्दा रह सकता है तो विजन की बॉड़ी से Mind Stone को बहुत समाल के निकालना होगा अभी तक किसी ट्रेलर या पोस्टर में होगाई दिखा नहीं लेकिन वो इस मुवी में है क्लिन बार्टन यानि होगाई Avengers का सबसे कमजोर मेंबर है सबी फैंस को ये डर था कि होगाई Avengers Age of Ultron में ही मारा जाएगा यहाँ तक कि जब वो Ultron से आखरी लड़ाई के लिए गया था तब उसकी वाइफ ने भी उमीद छोड़ दी थी लेकिन वो फिर भी बज़ गया उसे बचाने के चक्कर में बेशारा Quick Silver मारा गया अपने तीर कमान का इस्तिमाल करके Hawkeye चित्तोरी आर्मी और Ultron से तो बज़िया था लेकिन शायद वो थेनाउस और उसके आर्मी के सामने ना टिक पाए अगला कैरेक्टर है Captain America Hawkeye के अलावा Captain America भी ऐसे कैरेक्टर है जिनके पास कोई Special Power नहीं है भले ही Captain किसी Normal इंसान से कई गुना तकतवर है लेकिन थेनाउस के सामने वो ज़्यादा देर तक नहीं टिक सकते जब तक उनके पास कोई Infinity Stone या कोई Special Power ना हो Captain America का रोल प्ले करने वाले Chris Evans Officially ये Confirm कर चुके है कि Avengers 4 MCU में उनकी Last Movie है और शायद Captain रेटायर होने की बज़ाए Comics के जैसे ही Movie में भी मारे जाए इसके बाद है Thor हालागी Thor के मलने की Chance थोड़े कम है लेकिन Contract के हिसाब से Avengers 4 Chris Hemsworth की Last Movie है पहले ये Decide था Thor Ragnarok Thor की आखरी Solo Movie होगी लेकिन Thor Ragnarok बहुत बड़ी Blockbuster निकली इसलिए उस Movie को Thor का Reboot माना जा रहा है Chris Hemsworth से जब पूछा गया कि क्या वो Avengers 4 के बाद Thor बनना चाहेंगे तो उन्होंने इसके लिए हाँ कहा इसलिए शायद हमें फ्यूशर में और भी Thor की Movies देखने को मिल सकती है और सबसे लास्ट क्यारेक्टर है हम सभी का फेवरेट Iron Man Tony Star कैनी Iron Man की बिना हम Marvel Cinematic Universe को इमेजिन भी नहीं कर सकते लेकिन क्या करे एक ना एक दिन तो सबको जाना ही है जिस क्यारेक्टर की सबसे ज़्यादा मलने की चांस है वो है Iron Man ट्रेलर में हम Thanos और Iron Man को लड़ते हुए देख चुके है इस बार Iron Man का सूट बहुत advance है ये सूट automatically repair हो सकता है इसके बावजुद भी यहाँ पर Iron Man का सूट काफी damage है हो सकता है कि Thanos के साथ काफी लंबी लडाई के बाद अब ये सूट ठीक से काम नहीं कर रहा और यहाँ Thanos टोनी से कहता है मुझे उम्मीद है कि वो तुम्हें याद रखेंगे और वो उसकी तरफ एक जोरदर पंच मारता हुआ दिखता है देखने से ऐसा लग रहा है कि इस सीन में Iron Man मर जाएगा लेकिन बागी heroes के जैसे ही Avengers 4 Iron Man की last movie है मतलब अगर वो इस movie में मर भी जाए तो वो किसी तरह से Avengers 4 में वापस जिन्दा हो जाएगा और Avengers 4 में ही Iron Man की final death होगी या वो हमेशा के लिए retire हो जाएगा तो अब बात करते हैं उन characters के बारे में जो कि अभी नहीं मरने वाले इस list में जादातर वो characters है जो कि MCU में अभी नए है जैसे कि Spider-Man, Doctor Strange, Black Panther, Guardians और Ant-Man इन सभी character की movies के अभी sequel आने वाले है इसलिए ये सब जिन्दा रहेंगे और Black Video की solo movie confirm हो चुकी है इसलिए शायद वो भी जिन्दा रहेगी और Hulk को मालना तो almost impossible है Hulk का रोल करने वाले Mark Tuffello के contract में total 6 movies है मतलब Avengers 4 के बाद भी Hulk की एक और movie आ सकती है अब बचा Bucky Bands यानि Winter Soldier Sebastian Stan के contract में total 9 movie है मतलब Avengers 4 के बाद भी उसके पास 4 movies बचती है इसलिए वो भी नहीं मर सकता Comics में Steve Rogers के बाद Sam Wilson या Bucky Bands ने Captain America की जगा ली है यहाँ Sebastian Stan मतलब Bucky के contract को देखते हुए रगता है कि वो नया Captain America बन सकता है तो दोस्तों ये थे वो कुछ important characters जो कि Avengers Infinity War या Avengers के 4th part में मर सकते है अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे like और share ज़रू करें और ऐसी interesting videos देखने के लिए सब्सक्राइब हीजे हमारा channel और इस bell को दबाईए ताकि आपको हमारी videos सही time पर मिल सके प्राइब तो जापको करें प्राइब को देखना और आपको प्राइब करें झाल झाल